नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर अभी हम लोग लूसेंट सामान्य ज्ञान, इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फोर्टी क्वेश्चन देखने वाले हैं और इसमें ज़्यादातर क्वेश्चन जो है railway group d के प्रीवियस ईयर से लिए गए हैं। तो आप इन फोर्टी क्वेश्चन में से कितना क्वेश्चन सही कर पाते हैं, अपना स्कोर जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, ठीक है। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से ऑन करें, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो द्वारा छोड़ा गया पहला उपग्रह कौन सा था? तो देखिए इसरो के द्वारा छोड़ा गया ये पहला जो उपग्रह था वो था आर्यभट्ट, ठीक है। और इसरो के द्वारा इसे कब प्रक्षेपित किया गया था? तो 19 अप्रैल 1975 को। आपको याद रखना है 19 अप्रैल 1975 को जो है ये आर्यभट्ट इसरो के द्वारा प्रक्षेपित किया गया था। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। बात करें इसरो की तो देखिए इसकी फुल फॉर्म होती है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जो इसकी फुल फॉर्म होती है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को जो इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय बेंगलुरु कर्नाटक में है, ठीक है, आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर टू है, कृत्रिम उपग्रह के जरिए संचार के लिए निम्नलिखित में से किन तरंगों का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए कृत्रिम उपग्रह के जरिए संचार के लिए जो है ये रेडियो तरंगों का जो है उपयोग किया जाता है। आंसर हो जाएगा option B. Question number third है, हरित क्रांति का अर्थ निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए हरित क्रांति का जो अर्थ है वो है कृषि की आधुनिक विधियों के प्रयोग द्वारा एकल फसल की उपज को जो है बढ़ाना, ठीक है, इसका अर्थ है हरित क्रांति का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। इसके अलावा यदि हम बात करें विश्व में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है, तो विश्व में हरित क्रांति का जनक जो है डॉक्टर नॉर्मन बोरलाग को माना जाता है। और भारत में हरित क्रांति लाने का श्रेय किसे जाता है? तो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को जाता है, ठीक है। और भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? 1966 से सिक्सटी सेवन, ठीक है, उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में जो है भारत में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी। क्वेश्चन नंबर चार है, गेंडे के लिए प्रसिद्ध अभ्यारण्य कौन सा है और यह किस राज्य में स्थित है? तो देखिए गेंडे के लिए जो प्रसिद्ध अभ्यारण्य है तो यह है काजीरंगा और यह असम राज्य में स्थित है, ठीक है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर पाँच है, 1919 में जालियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ पर हुआ था? तो देखिए 13 अप्रैल सन 1919 को जालियांवाला बाग हत्याकांड जो है ये अमृतसर में हुआ था, ठीक है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। इसके अलावा जालियांवाला बाग हत्याकांड में कितने लोग मारे गए थे? तो देखिए सरकारी जो आंकड़ा आया था, सरकारी रिपोर्ट के अनुसार तीन सौ उनासी व्यक्ति मारे गए थे, ठीक है, जबकि प्रत्यक्षदर्शी के अनुसार जो है एक हज़ार से भी ज़्यादा व्यक्ति मारे गए थे, तो आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मानव द्वारा बनाए गए प्रथम उपग्रह मानव द्वारा बनाए गए उपग्रह स्थापित होते हैं। मानव द्वारा बनाए गए उपग्रह स्थापित होते हैं, कहाँ पर स्थापित होते हैं? तो ये थर्मोस्फीयर यानी बाह्य मंडल में जो है स्थापित होते हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर सात है, मार्ले मिंटो रिफॉर्म को किस वर्ष प्रस्तुत किया गया था? तो इसको जो है ये उन्नीस सौ नौ ईस्वी में जो है प्रस्तुत किया गया था। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर आठ है, बिहार निम्नलिखित में से किस देश के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा का निर्माण करता है? बिहार निम्नलिखित में से किस देश के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा का निर्माण करता है? तो ये करता है नेपाल के साथ। करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, बाल विवाह प्रथा रोकने के लिए उन्नीस सौ उनतीस में कौन सा महत्वपूर्ण अधिनियम बनाया गया था? तो बाल विवाह को रोकने के लिए उन्नीस सौ उनतीस में जो है ये बनाया गया था शारदा एक्ट। ठीक है, आंसर हो जाएगा option D. Question number ten है, बिहार राज्य कार्यपालिका का प्रधान निम्नलिखित में से कौन होता है? तो कार्यपालिका प्रधान जो है राज्यपाल होते हैं। ठीक है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। इसके अलावा अनुच्छेद एक सौ चौवन में जो है, अनुच्छेद एक सौ चौवन में राज्यपाल में राज्य कार्यपालिका शक्ति होने का प्रावधान है। ठीक है, आपको याद रखना है अनुच्छेद एक सौ चौवन में राज्यपाल में राज्य कार्यपालिका शक्ति जो है होने का प्रावधान है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भारत में अधिकतर भारत में अधिकतर वर्षा किस मानसून से होती है? तो अधिकतर जो वर्षा होती है दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है। आंसर हो जाएगा option D. Question number twelve है, निम्नलिखित में से किस सिख गुरु की हत्या औरंगजेब ने करवा दी थी? तो करेक्ट आंसर सी हो जाएगा गुरु तेग बहादुर। ठीक है, गुरु तेग बहादुर की हत्या जो है ये औरंगजेब ने करवा दी थी। आंसर हो जाएगा सी। तेरह सौ अंठानवे में तैमूर ने भारत पर आक्रमण किया, उस समय तुगलक वंश का कौन सा शासक शासन कर रहा था? तो देखिए उस समय जो है नासरुद्दीन मोहम्मद शाह शासन कर रहा था। ठीक है, आंसर हो जाएगा option D. Question number fourteen है, महावीर निम्नलिखित में से किस राजघराने में पैदा हुए थे? तो देखिए महावीर जो थे ये ज्ञात्रिक क्षत्रिय राजघराने में पैदा हुए थे। आंसर हो जाएगा option B. Question number fifteen है, सूची फर्स्ट व सूची सेकंड को सुमेलित करें। तो देखिए यहाँ पर एक तरफ सूची फर्स्ट और दूसरी तरफ सूची सेकंड दिया गया है। तो पहला जो दिया गया है केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान, तो ये कहाँ पर है? तो ये कटक कटक उड़ीसा में है। ठीक है, केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर है? तो ये राजमुंद्री में है। केंद्रीय कपास अनुसंधान संस्थान ये नागपुर में है और भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान जो है ये लखनऊ में है। ठीक है, आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, बाबा बुदन की पहाड़ियों से निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पदार्थ प्राप्त किया जाता है?
तो ये प्राप्त किया जाता है लौह अयस्क, ठीक है। बाबा बुदन की पहाड़ियों से जो है लौह अयस्क खनिज पदार्थ जो है प्राप्त किया जाता है। सेवेंटीन है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत चुंबकीय तरंग है? तो करेक्ट आंसर सी हो जाएगा एक्स किरणें, ठीक है। एक्स किरणें जो है विद्युत चुंबकीय तरंग है। बैक्टीरिया जो दलहनी पौधों की जड़ों में रहते हैं, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा राइजोबियम, ठीक है। राइजोबियम जो बैक्टीरिया होते हैं तो ये दलहनी पौधों की जड़ों में रहते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, भारत में लोकसभा का अध्यक्ष यानी स्पीकर क्या होता है? ऑप्शन है मनोनीत किया जाता है, चयनित, निर्वाचित या फिर नियुक्त। तो इनमें से क्या किया जाता है लोकसभा का स्पीकर? तो ये निर्वाचित किए जाते हैं। आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, विजयनगर निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर स्थित है? तो देखिए विजयनगर जो है ये तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित है। आंसर हो जाएगा डी। इसके अलावा यदि हम बात करें विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसके द्वारा किया गया था, तो हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों के द्वारा जो है इसकी स्थापना किया गया था, ठीक है। निम्नलिखित में से किस आंदोलन का नेतृत्व करने के लिए मार्टिन लूथर किंग को जाना जाता है? तो मार्टिन लूथर किंग को जो है रंगभेद के विरुद्ध आंदोलन का नेतृत्व करने के लिए जाना जाता है। आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, भारतीय संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन प्रक्रिया वर्णित वर्णन किया गया है? देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। तो संशोधन प्रक्रिया की बात करें तो ये भाग बीस में जो है इसका उल्लेख किया गया। अनुच्छेद पूछा जाए तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, ठीक है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संशोधन प्रक्रिया है भाग बीस में, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा किस अनुच्छेद के तहत मूल कर्तव्य को जोड़ा गया? तो मूल कर्तव्य को जो है ये जोड़ा गया था अनुच्छेद इक्यावन ए के अंतर्गत, ठीक है, अनुच्छेद इक्यावन ए के अंतर्गत जो है नाइनटीन सेवेंटी सिक्स संशोधन के द्वारा जोड़ा गया। बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा डी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन मोनोऑक्साइड तथा नाइट्रोजन का मिश्रण होता है? तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा वायु अंगार यानी प्रोड्यूसर गैस जो है ये कार्बन मोनोऑक्साइड तथा नाइट्रोजन का मिश्रण होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, मगध साम्राज्य पर शासन करने वाला राजवंशों का सही क्रम व्यवस्थित करें। तो सही क्रम जो है इसमें आपको व्यवस्थित करना है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पहले सबसे पहले हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश, मौर्य वंश, उसके बाद शुंग वंश, कण्व वंश और उसके बाद जो है सातवाहन वंश। ठीक है, आपको याद रखना है, आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 26 है, भारत में मृदा यानी मिट्टी का सबसे व्यापक और सर्वाधिक उपजाऊ प्रकार कौन सा है? तो सबसे व्यापक और सर्वाधिक जो उपजाऊ प्रकार है तो ये है जलोढ़ मृदा। ठीक है, आंसर हो जाएगा option A. Question number 27 है, भारतीय संविधान में अमेरिकी संविधान द्वारा लिए गए प्रमुख प्रावधान है। तो अमेरिकी संविधान के द्वारा क्या क्या लिया गया है? तो मौलिक अधिकार, राष्ट्रपति पर महाभियोग, मौलिक अधिकार, राष्ट्रपति पर महाभियोग और धन की सर्वोच्चता। ठीक है, ये तीनों जो है ये अमेरिकी संविधान के द्वारा लिया गया। आंसर हो जाएगा option D. Question number 28 है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन वसा यानी फैट में घुलनशील नहीं है? तो कौन सा विटामिन जो है वसा यानी फैट में घुलनशील नहीं है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी थाइमिन। ठीक है, विटामिन बी वन जो है ये वसा यानी फैट में घुलनशील नहीं है। इसके अलावा इसके अलावा वसा में घुलनशील विटामिन की बात करें तो विटामिन ए जिसे रेटिनॉल बोला जाता है, vitamin D calciferol, vitamin E tocopherol और विटामिन के फिलोक्विनोन। ठीक है, विटामिन ए डी ई एवं के जो है ये वसा में घुलनशील विटामिन है, जबकि जल में घुलनशील विटामिन पूछा जाए तो विटामिन बी और सी, आपको याद रखना है विटामिन बी और सी जो है जल में घुलनशील विटामिन है। फाइब्रिनोजन नामक प्रोटीन का निर्माण किसके द्वारा होता है जो रक्त थक्का बनाने में मदद करता है? तो देखिए इसका निर्माण जो है यकृत यानी लीवर के द्वारा होता है। आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर तीस है, संविधान संशोधन विधेयक निम्नलिखित में से किस सदन में पेश किया जा सकता है? तो ये किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है। आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, चौबीसवां शीतकालीन ओलंपिक 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो देखिए इसका आयोजन जो है बीजिंग चाइना में किया जाएगा। करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा मानव अंग एंजाइमों के साथ हार्मोन भी स्रावित करता है? तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अग्न्याशय। ठीक है, अग्न्याशय जो है एंजाइमों के साथ हार्मोन भी स्रावित करता है, आपको याद रखना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि दुग्ध निष्कासन हार्मोन ऑक्सीटोसिन का स्रावण करती है? तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा पीयूष ग्रंथि, जिसे मास्टर ग्रंथि के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, मास्टर या फिर वृद्धि ग्रंथि, ठीक है, वृद्धि ग्रंथि के नाम से इसे जाना जाता है, आपको याद रखना है। और क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, ब्रिटिश भारत में किस अधिनियम द्वारा मुसलमानों को पृथक निर्वाचन का अधिकार दिया गया है?
तो ये दिया गया है मार्लो, मार्ले मिंटो सुधार 1909 अधिनियम के द्वारा, ठीक है, मार्ले मिंटो सुधार 1909 अधिनियम के द्वारा मुसलमानों को पृथक निर्वाचन का अधिकार दिया गया। आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, निम्नलिखित में से किस अधिवेशन द्वारा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में व्यापारिक अधिकार समाप्त हो गया? तो ये 1833 के चार्टर एक्ट के द्वारा, ठीक है, करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, निम्नलिखित में से किस वेद में वर्ण व्यवस्था का प्रथम उल्लेख मिलता है? तो ये मिलता है ऋग्वेद में, ठीक है, ऋग्वेद में जो है वर्ण व्यवस्था का प्रथम उल्लेख मिलता है। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। किस अनुच्छेद के तहत संसद को शक्ति प्राप्त है कि वह राज्य को, राज्यों को संघ में मिलाने, क्षेत्र में वृद्धि या कमी कर सकता है? तो ये कौन से अनुच्छेद में दिया गया है? तो ये दिया गया है अनुच्छेद तीन में, ठीक है, अनुच्छेद तीन के तहत संसद को यह शक्ति प्राप्त है कि वह राज्यों को संघ में मिलाने, क्षेत्र में वृद्धि या फिर कमी कर सकता है। आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, भारत विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए उस समय जो भारतीय राष्ट्रीय यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो अध्यक्ष थे वो थे जे बी कृपलानी, ठीक है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, भारत के महान्यायवादी को किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो भारत के महान्यायवादी को राष्ट्रपति के द्वारा जो है नियुक्त किया जाता है। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, वसा का पाचन करने वाला एंजाइम लाइपेज किसके द्वारा स्रावित होता है? तो देखिए लाइपेज किसके द्वारा स्रावित होता है? अग्न्याशय के द्वारा, ठीक है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। तो दोस्तों ये था लूसेंट सामान्य ज्ञान के important forty question. I hope कि वीडियो पसंद आया रहेगा। आप इन फोर्टी क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही कर पाएँ अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।